Hello everyone, welcome back to my channel. So आज हम बनाने वाले हैं चिकन पेटा मसाला recipe. तो सबसे पहले हम लेंगे कढ़ाई। कढ़ाई को गर्म होने के बाद इसमें हम डालेंगे ऑयल और ऑयल को भी हम गर्म करने के लिए रख देंगे। अभी हमारा ऑयल गर्म होके रेडी हो गया है। तो इसमें हम डालेंगे जो पेटा का चर्बी रहता है वो इसमें हम डालेंगे, क्योंकि ऑयल हमने बहुत ही थोड़ा डाला है और पेटा में थोड़ा चर्बी ज़्यादा था तो वो इसमें हम डालेंगे, तो हमको ऑयल डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अभी हम सारा जो है चर्बी इसमें डाल देंगे और इसको हम पकने के लिए रख देंगे। इसको थोड़ा सा हिला के भी लेना है, मिक्स करके लेना है, क्योंकि वो नीचे से चिपक ना जाए। तो अभी इसको हम थोड़ी देर पकने के लिए अभी रख देंगे। अभी थोड़ी देर के बाद ये पूरी तरह से पक जाएगा। तो अभी इसका थोड़ा कलर भी चेंज हो जाएगा और इसका ऑयल भी रिलीज़ हो जाएगा पूरा। तो इसमें हम डालेंगे जिंजर गार्लिक का पेस्ट। अभी इसमें हम ऐड करेंगे टर्मरिक पाउडर। इसको भी हम अच्छे से अभी मिक्स करके दे लेंगे। आप देख सकते हो इसमें ऑयल बहुत अच्छे से अच्छे से छूट के बाहर आ गया है पूरा। ये पूरा ऑयल है और जो चर्बी था जो पूरा मतलब वो फ्राई हो गया है उसकी उसी के ऑयल में। फिर इसमें हम डालेंगे चिकन टेटा। इसको चिकन टेटा भी बोलते हैं और चिकन पेटा भी बोलते हैं। अभी इसको हमने बारीक कट करके लिया है पूरा और अभी इसको हम इसमें डालेंगे और इसको हम अच्छे से अभी मिक्स करके लेंगे उसी के ऑयल में और उसी के जो जो चर्बी है उसमें वो पक पकते रहेगा। अभी इसको हम अच्छे से मिक्स करके लेंगे। अब ये मिक्स हो जाएगा तो इसको हम थोड़ी देर के लिए ऐसे ही रख देंगे ढक के। तो जो है उसका जो पानी रहता है वो छूट जाएगा वो चिकन टेटा पेटा का। देखिए अभी ये पानी भी छूट गया था और ऊपर से हमने और थोड़ा गर्म पानी डाला है इसमें पकने के लिए, क्योंकि चिकन पेटा एक ऐसा मतलब आइटम है उसको थोड़ा पकने के लिए थोड़ा टाइम ज़्यादा लगता है, इसीलिए हम इसको गर्म पानी डालेंगे और इसको हम बॉईल होने तक ऐसे ही रखेंगे। अभी बॉईल होने के बाद इसको हम ढक के फिर इसको बॉईल करके लेंगे बहुत ज़्यादा। अभी ये हमारा देखिए बॉईल होके पूरा मतलब वाफ जो है निकल गया है। इसमें हम फिर ऐड करेंगे हमारा रेड चिली पाउडर। आप देख सकते हो पानी पूरा कम हो गया है इसमें से। फिर इसमें हम डालेंगे हमारा चिकन मसाला पाउडर और फिर इसमें हम ऐड करेंगे सॉल्ट ऐड करेंगे। सॉल्ट ज़्यादा नहीं ऐड करेंगे, थोड़ा सा ही सॉल्ट ऐड करेंगे। अभी इसको हम सारे जो मसाले डाले हुए हैं इन सारों को हम मिक्स करके लेंगे। आप देख सकते हो कितने अच्छे से उसका कलर आ गया है और हमारा जो चिकन का पेटा है वो भी लगभग अभी पक के रेडी हो गया है।
अभी इसको थोड़ी देर और पकने के लिए रखना पड़ेगा। अभी फिर इसके बाद में हम डालेंगे इसमें मसाला। ये हमारा घर का जो मसाला है वो है, जो कोकोनट का पेस्ट रहता है वो है, भून के लिया हुआ कोकोनट का पेस्ट, और उसमें थोड़े से खड़े मसाले डाल के उसका पेस्ट बना के लिया है, वो डाला है। वो ग्रेवी के लिए मतलब जो हम बनाने वाले हैं मसाला, चिकन पेटा का मसाला, उसके लिए वो बहुत ही अच्छा है। अभी ऊपर से हम और थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसको हम बॉईल होने के लिए मतलब साइड में अभी रख देंगे पकने तक। देख सकते हो अभी ये बहुत अच्छे से बॉईल हो रहा है। अभी इसको हम मिक्स करके लेंगे और पकने तक उसको हम ऐसे ही गैस पे रख देंगे। इसको आप ढक के एक साइड में रख दो तो ये अच्छे से पक जाएगा। आप देख सकते हो मसाला भी कितना अच्छे से पक गया है और ऊपर जो ऑयल है वो छूट के आ गया है। देखिए अभी हमारा पूरा जो पानी था वो पूरा गल गया है और हमारा जो चिकन पेटा है वो भी अच्छे से पक गया है। इसको हम फिर ऊपर से फ्रेश कोरिएंडर डालेंगे और उसको हम सर्व करेंगे। देखिए हमारा अभी ये चिकन पेटा पूरी तरह से अभी ये रेडी हो गया है। ये चिकन पेटा की recipe वेरी बहुत ही सिंपल recipe है, ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स नहीं लग, लगे हैं इसमें। तो आप भी ये recipe ज़रूर ट्राई कीजिए और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।